हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम चैप्टर 15 जिसका नाम है माई district my state, इसका हम पार्ट टू करने वाले हैं, जो मैं आपको यहाँ से कराने वाला हूँ, ठीक है? इससे पहले बच्चों मैंने पार्ट वन में बाकी का आधा चैप्टर करा दिया, अगर आप वो नहीं देखे हो तो देख लो, वो कमेंट सेक्शन में पार्ट वन करके लिंक है, वहाँ से आपको वो पार्ट वन भी मिल जाएगा, ओके? पहले वो देख लो, ठीक है? और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और पार्ट टू का जो पार्ट वन का जो लिंक मैंने दिया है उसी लिंक के नीचे एक और लिंक है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको चौथी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएँगे, ठीक है? चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या यहाँ पे देखो क्या है आपको यहाँ से look at the map of rainfall given on the previous page and the table of crops given below. Look मतलब देखना, मैप मतलब नक्शा, रेनफॉल मतलब बच्चों बारिश, गिवन मतलब बच्चों देना, प्रीवियस मतलब बच्चों पिछला, पेज मतलब बच्चों पन्ना आप बोल सकते हो, क्रॉप मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अनाज, गिवन मतलब देना, बिलो मतलब नीचे। क्या बोले आपको कि जो आपको नक्शा दिया गया है बारिश का पिछले पेज पे आप देखो, और ये पेज पे जो आपको नीचे जो अनाज फसल का जो चार्ट दिया गया है, जो टेबल दिया गया है वो देखो। क्या बोले आपको कि पिछले पेज पे जाओ, ये जो हमने पार्ट वन में किया था उसकी बात करें कि इसको आप देखो जहाँ पे बारिश का ये नक्शा दिया है, कहाँ पे ज्यादा बारिश हो रही है, कहाँ पे देखो ये जो ऐसे ब्लू एकदम नीला डार्क एकदम गाढ़ा नीला, वहाँ पे ज्यादा बारिश हो रही है वो देखो, कहाँ पे मॉडरेट मतलब जो मीडियम बारिश हो रही है, ना कम ना ज्यादा, सॉरी ये बच्चों ये यहाँ पे ना कम ना ज्यादा बारिश हो रही है। और देखो जो थोड़ा एकदम लाइट ब्लू है, जो एकदम हल्का नीला है, वहाँ पे सबसे कम बारिश हो रही है। तो आपको बोले ये देखो, और उसके बाद यहाँ पे देखो नीचे वाला टेबल देखो कि कैसे देखो यहाँ पे क्या है, region of rainfall and main crops. Region मतलब बच्चों इलाका, रेनफॉल मतलब बारिश, मेन मतलब खास, क्रॉप मतलब बच्चों फसल। क्या बोल रहे हैं कि इलाका जहाँ पे बारिश के हिसाब से जो खास जो फसल उगती है, देखो जहाँ पे हाई मतलब जहाँ पे बहुत ज्यादा बारिश होती है वहाँ पे क्या उगता है, क्या देखो राइस, राइस मतलब बच्चों चावल, मतलब जहाँ बहुत ज्यादा बारिश होती है वहाँ पे राइस होता है। मीडियम मतलब जहाँ पे न कम न ज्यादा बारिश होती है वहाँ पे क्या होता है, जवार, तोर, सोयाबीन ये सब होता है। और जहाँ पे कम बारिश होती है वहाँ पे क्या होता है, जवार, बाजरा, मोथ बीन्स ये सब उगते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, find out which crops will grow in which region of Maharashtra. Find out मतलब बच्चों पता लगाओ या ढूंढो, क्रॉप मतलब बच्चों फसल, ग्रो मतलब बच्चों उगना, रीजन मतलब इलाका। क्या बोले कि आप ये पता लगाओ कि कौन सी फसल कौन से Maharashtra के कौन से इलाके में उगती है। A map with an index is given below. Map मतलब बच्चों नक्शा, गिवन मतलब जो दिया, नीचे बिलो मतलब नीचे। क्या बोले कि एक नक्शा इंडेक्स के साथ नीचे दिया गया है। यहाँ पे देखो ये नक्शे की बात हो रही है, इंडेक्स मतलब क्या होता है बच्चों, ये जो निशानी रहती है जिससे हमें पता चलता है, ओके। आपने अगर इंडेक्स आपको नहीं पता है तो इससे पिछले वाला चैप्टर देखो, उसमें मैंने सब बताया इंडेक्स क्या होता है वो सब, ठीक है। पिछला चैप्टर आप देख लो, ओके। चलो अभी देखते हैं, यहाँ पे देखो आगे क्या है, on the map show the distribution of crops according to rainfall. Map मतलब जो नक्शा, शो मतलब दिखाना, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि बांटना, क्रॉप मतलब बच्चों फसल, अकॉर्डिंग मतलब अनुसार, रेनफॉल मतलब बारिश। क्या बोल रहे हैं कि अब आप एक काम करो, आपको मैप पे बारिश के हिसाब से फसल को दिखाओ, ठीक है, फसल को बांटो।
तो देखो बच्चों अभी हम नक्शे में चलते हैं। देखो नक्शे में अगर आप देखोगे, यहाँ पे देखो हम हमको क्या बताया था, यहाँ पे देखो पीछे अगर आप देखोगे, यहाँ पे, यहाँ पे देखो, अब याद कर लो, देखो कैसे क्या है। देखो यहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश होती है वेस्ट में, मतलब पश्चिम में, और देखो यहाँ पे एकदम यहाँ पे हमारे Maharashtra में बहुत ज्यादा बारिश होती है। ये जो बीच का इलाका है यहाँ पे सबसे कम बारिश होती है, बाकी इलाके में ठीक-ठाक बारिश होती है, मतलब ना कम ना ज्यादा। अब इसको हम ध्यान में रखते हुए हम देखते हैं कहाँ पे कौन सी फसल उगेगी, ठीक है। पहले देखो बच्चों, पहले देखो बच्चों राइस मतलब चावल कहाँ पे उगेगा, सबसे ज्यादा बारिश कहाँ पे होती है बच्चों, ये वाले इलाके में, ठीक है। मतलब थाने, पालघर, रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, यहाँ पे चावल उगेगा क्योंकि सबसे ज्यादा बारिश होती है, ओके। हमने ऊपर देखा था चावल कहाँ पे उगेगा, हाई मतलब जब जहाँ सबसे ज्यादा बारिश होगी। और कहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश हो रही है बच्चों, यहाँ पे देखो, कहाँ पे, गोंदिया, गडचिरोली, चंद्रपुर, ये सब जगह पे चावल उगेंगे, ये सब जगह पे बहुत ज्यादा बारिश होती है। और कहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, कहाँ पे, बांद्रा में, ठीक है, यहाँ पे भी बहुत ज्यादा बारिश होती है, ये सब जगह पे चावल उगेंगे। अब देखते हैं, अब जहाँ पे सबसे देखो, जहाँ पे मीडियम जहाँ पे बारिश होगी, मतलब ना कम ना ज्यादा, वहां पे क्या उगेगा, जवार, तूर, सोयाबीन। तो देखो बच्चों, जवार, तूर, सोयाबीन कहाँ पे उगेगा, हमने देखो नक्शे में देखा है, ये देखो ये सब इलाके में, ओके, ये सब जो देखो यहाँ पे इलाका है, ये सब अमरावती हो गया, यवतमाल हो गया, वाशिम हो गया, अकोला हो गया, हिंगोली, नांदेड़, ये सब जगह पे ये वाले जो ये वाली फसल है जवार, तूर, सोयाबीन, ये सब यहाँ पे उगेंगे, ये सब एरिया में, क्योंकि यहाँ पे बारिश ना कम ना ज्यादा होती है। अब देखो बच्चों, जहाँ पे सबसे कम बारिश होती है वो कौन सा इलाका है, देखो वहां पे क्या उगेंगे, जवार, बाजरा, मोथ बीन्स, ये सब, ठीक है। तो सबसे कम जहाँ पे सबसे कम बारिश होती है वो वाला इलाका हम ढूंढते हैं। ये देखो सबसे कम बारिश वाला इलाका कौन सा है, धुले, अहमदनगर, पुणे, ये सब है। देखो यहाँ पे नक्शे में चलते हैं, यहाँ पे देखो धुले, यहाँ पे सबसे कम बारिश होती है, तो यहाँ पे जो जवार, बाजरा ये सब यहाँ पे उगेगा। और नासिक के देखो बच्चों, ये नासिक का थोड़ा जो इलाका है यहाँ पे भी कम बारिश होती है, यहाँ पे भी वही उगेगा कम बारिश वाली फसल। देखो अहमदनगर, सोलापुर, देखो ऐसे ये सब जगह पे जो कम बारिश होती है, देखो यहाँ पे आप नक्शे में देख सकते हो, जहाँ पे सबसे कम बारिश होती है वहां पे ये सब जो फसल है वो उगेगी, ओके। अहमदनगर हो गया, सोलापुर के कुछ एरिया इलाके में वहां पे जवार, बाजरा, मोतबीन से सब उगेंगे, ओके। ऐसे ही आपको करना है। आगे देखते हैं आगे क्या है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, the production of crops depends on the climate, soil and availability of water. Production मतलब जो आप बोल सकते हो कि पैदाइश, क्रॉप्स मतलब जो फसल, डिपेंड मतलब निर्भर, क्लाइमेट मतलब जो मौसम, सॉइल मतलब बच्चों मिट्टी, अवेलेबिलिटी मतलब बच्चों मिलना, वाटर मतलब पानी। क्या बोल रहे हैं कि जो फसल की जो पैदाइश रहती है, फसल फसल जो उगती है वो किस पर निर्भर रहती है, वो मौसम पे, मिट्टी पे, और वहां पे जो पानी मिलता है कितने मात्रा में, उस पे निर्भर रहती है फसल, ओके। आगे देखो क्या है, Different regions of Maharashtra get different amount of rainfall. Different मतलब बच्चों अलग, रीजन मतलब इलाका, डिफरेंट मतलब बच्चों अब बच्चों अलग, अमाउंट मतलब बच्चों मात्रा, रेनफॉल मतलब बारिश। क्या बोल रहे हैं कि अलग अलग Maharashtra के इलाके को अलग अलग मात्रा में बारिश मिलती है। As a result there is variety in the crops grown. Result मतलब बच्चों आप बोल सकते हो नतीजा, वैरायटी मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अलग अलग, क्रॉप्स मतलब बच्चों आ, फसल, ग्रोन मतलब बच्चों उगना। क्या बोल रहे हैं कि इसके कारण इसके कारण अलग अलग जो फसल है वो उगती है, अलग अलग जगहों पर अलग अलग फसल उगती है क्योंकि बारिश हर जगह पे अलग मात्रा में होती है। Agriculture is the main occupation in Maharashtra. Agriculture मतलब बच्चों खेती, मेन मतलब बच्चों अब बच्चों खास, ऑक्यूपेशन मतलब बच्चों पेशा या तो काम। क्या बोले कि एग्रीकल्चर जो खेती है वो लोगों का मेन काम है Maharashtra में। Agriculture in the state depends mostly on rainfall. Agriculture मतलब मतलब बच्चों खेती, स्टेट मतलब राज्य, डिपेंड मतलब निर्भर, मोस्टली मतलब बच्चों ज्यादातर, रेनफॉल मतलब बारिश। क्या बोले हैं कि जो खेती है वो ज्यादातर बारिश पे, हमारे राज्य में बारिश पर निर्भर है। This is called rainfed Jirayati agriculture. Called मतलब बच्चों बोलना, रेनफेड मतलब बच्चों जो बारिश पर निर्भर है, एग्रीकल्चर मतलब क्या बच्चों खेती। क्या बोले इसको हम क्या बोलते हैं इसको रेनफेड एग्रीकल्चर बोलते हैं, खेती बोलते हैं। In some places water obtained through irrigation is also used. Water मतलब जो पानी, सब मतलब कुछ प्लेसेस मतलब जगह, ऑब्टेन मतलब मिलना, इरिगेशन मतलब बच्चों जो पानी जो ट्यूबवेल ये सबसे निकाला जाता है वो यूज मतलब इस्तेमाल करना। क्या बोले कि कुछ जगहों पर जो पानी ट्यूबवेल ये सबसे मिलता है उसको भी इस्तेमाल किया जाता है। This is called irrigated agriculture या तो क्या है बागायती। क्या बोले कॉल्ड मतलब बच्चों बोलना, एग्रीकल्चर मतलब खेती। क्या बोले इस खेती को हम इरिगेटेड एग्रीकल्चर बोलते हैं, ओके, या तो दूसरा नाम है बागायती। आगे क्या है देखो, the agricultural season that falls during the monsoon period is called the kharif season and the one that falls during winter season is called rabi season. Agriculture मतलब बच्चों खेती, सीजन मतलब मौसम, फॉल मतलब बच्चों पढ़ना आप बोल सकते हो, ड्यूरिंग मतलब बच्चों दौरान, मानसून मतलब बारिश, सीजन मतलब बच्चों मौसम, विंटर मतलब बच्चों ठंडी, सीजन मतलब मौसम। क्या बोल रहे हैं कि खेती का जो हम खेती करते हैं, जो, जो किसान खेती करते हैं वो जो मानसून मतलब बारिश के समय जो पड़ता है उसको हम खरीफ सीजन बोलते हैं, ठीक है, उस एग्रीकल्चर को। और जो ठंडी के टाइम पड़ता है, जो ठंडी के टाइम खेती होती है उसको हम रबी सीजन बोलते हैं, ठीक है। जो बारिश के टाइम जो खेती होती है उसको हम खरीफ सीजन बोलते हैं और जो ठंडी के टाइम उसको हम रबी सीजन बोलते हैं, ठीक है। आगे देखो अभी आपको क्या है अगले पेज पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, कैन यू टेल मतलब क्या आप बता सकते हो, क्या है, study the map and complete the given activities. Study मतलब बच्चों पढ़ना, मैप मतलब नक्शा, कंप्लीट मतलब पूरा करना, गिवन मतलब दिया गया, एक्टिविटी मतलब मतलब बच्चों काम। क्या बोले कि आप ये नक्शे को पढ़ो और नीचे दिया गया काम है उसको पूरा करो।
देखते हैं बच्चों यहाँ पे देखो, पहले आप नक्शे को देख लो। नक्शे में आपको क्या दिया देखो, नक्शे में आपको यहाँ पे देखो पहले इंडेक्स में क्या मैंगो मतलब आम, चीकू, बनाना मतलब केला, ऑरेंज मतलब संतरा। तो देखो ऐसे अलग अलग जो आपको फल के नाम दिए गए हैं, ओके। और देखो यहाँ पे कहाँ पे कौन सा फल उगता है वो निशानी बनाई गई है, कौन से इलाके में कौन सा फल उगता है। तो इसको देख के हमें नीचे सवाल के जवाब देने हैं। क्या है देखो, पहला पहला आपको है underline the names of districts which grow grapes. Underline मतलब बच्चों आपको नीचे ऐसे लाइन मारना है, ठीक है। नेम मतलब नाम, विच मतलब कौन सा, ग्रो मतलब उगाना, ग्रेप्स मतलब अंगूर। मतलब बच्चों क्या बोला है कि ऐसे जगहों के नाम के नीचे लाइन मारो, पेंसिल से या पेन से, पेंसिल से मारो आप लाइन, ठीक है, जिसके जहाँ पे ग्रेप्स मतलब जहाँ पे अंगूर उगते हैं। पहले देखो बच्चों आप इंडेक्स में जाओ, अंगूर की निशानी क्या है। देखो अंगूर के देखो छोटे से अंगूर के गुच्छे दिए गए हैं, जहाँ पे ऐसी निशानी हो वहाँ पे अंगूर उगता है। चलो नक्शे में चलते हैं। यहाँ पे देखो नक्शे में अगर आप देखोगे अंगूर कहाँ पे उगता है, देखो बच्चों ये देखो यहाँ पे आपको अंगूर की निशानी दिख रही है, देखो अंगूर तो सांगली, तो इसके नीचे अंडरलाइन कर दो। उसके बाद देखो अंगूर का और कहाँ पे है निशानी, देखो यहाँ पे भी है, मतलब सतारा में भी अंगूर उगता है। और आप देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी अंगूर का निशानी, देखो गुच्छा है अंगूर का, औरंगाबाद यहाँ पे उगता है। और बच्चों कहाँ पे देखो यहाँ पे अंगूर की निशानी आपको गुच्छे के दिख रही है, नासिक, ठीक है बच्चों। तो ऐसे ही आपको और भी जहां जहां दिख रहा है आप उसके नीचे ऐसे अंडर अंडरलाइन कर दो। देखो चार जगहों को हमने किए हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है। सेकंड आपको circle the names of cotton growing district. Circle मतलब जो गोल ऐसे करना, नेम मतलब नाम, कॉटन मतलब कापुस, ग्रोइंग मतलब उगाना। क्या बोले कि ऐसे जगह के नाम को आप ऐसे गोल उसके नाम पे करो जहां पे कापूस उगाया जाता है। पहले देखो बच्चों हम इंडेक्स में चलते हैं, जो कापूस है जो कॉटन है उसका सिंबल क्या है, उसकी निशानी क्या है, वो देखते हैं। तो देखो बच्चों कॉटन की निशानी क्या है, देखो यहाँ पे ऐसी निशा, ऐसा सिंबल जहाँ पे निशानी जो है वहां पे कापूस उगता है। तो चलो मैप में चलते हैं। मैप में अगर आप देखोगे, देखो कापूस कहाँ कहाँ उगता है, देखो बच्चों यहाँ पे देखो कितने सारे देखो कापूस की देखो निशानी है कॉटन की, मतलब यहाँ पे कापूस उगता है, तो आपको इसको सर्कल कर दो। और देखो अगर आप और ऊपर जाओगे यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी देखो कितने सारे हैं कॉटन के निशान जहाँ पे कापूस उगते हैं, तो यहाँ पे आप सर्कल कर दो बुल्ढाना पे। उसके बाद देखो जलगांव में भी कितने सारे निशान हैं कापूस, यहाँ पे भी आप इसे सर्कल कर दो। और देखो अगर आप देखोगे और यहाँ पे देखो अमरावती में भी देखो कापूस उगते हैं, तो इस पे भी ऐसे सर्कल कर दो। ओके, ऐसे आपको जहां जहां दिख रहे हैं आप सर्कल कर दो। देखो यहाँ पे भी है, चंद्रपुर में बहुत सारे हैं, आप कर दो। अगर आपके टीचर ने पूछा है तो आप इसे बता सकते हो। ओके, आगे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखो आपको क्या है। थर्ड क्वेश्चन आपको circle the symbols of the crops grown in Thane and write their names in your notebook. Circle मतलब जो गोला करना, सिंबल मतलब निशानी, क्रॉप मतलब फसल, ग्रोन मतलब उगाना, राइट मतलब लिखना, नेम मतलब नाम, क्या बोला बच्चों आपको कि थाने में जो भी फसल उगती है उसकी जो निशानी को सर्कल करो और अपनी नोटबुक में उस निशानी का नाम क्या है, उस जो सिंबल का नाम क्या है वो लिखो। तो देखो बच्चों अगर हम चलते हैं, पहले हम देखते हैं थाने में। थाने में देखो, थाने में देखो यहाँ पे, यहाँ पे थाने हैं, तो यहाँ पे देखो आपको पता लगाना है। तो देखो बच्चों यहाँ पे आप देखोगे तो देखो यहाँ पे एक ऐसी निशानी है, सिंबल है, देखो एक ऐसा ही सिंबल है, दो है। तो देखो बच्चों ये दोनों सिंबल का मतलब क्या है हम मैप में देखते हैं, अरे इंडेक्स में देखते हैं, सॉरी। तो देखो बच्चों ये जो है निशानी किसकी है, देखो यहाँ पे वेजिटेबल, ये आपको अपनी नोटबुक में लिख देना है कि ये सिंबल की, इस सिंबल का मतलब क्या है, वेजिटेबल मतलब सब्जी। उसके बाद क्या है देखो ये, ये सिंबल देखो यहाँ पे है मतलब बनाना, मतलब ये केला, ये आपको लिख देना है कि ये सिंबल का मतलब है केला, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे देखो फोर्थ में क्या आपको, in which district is coconut an important crop, write their names in your notebook. Which मतलब बच्चों कौन सा, कोकोनट मतलब बच्चों आप बोलते हो ना जो खोपरा रहता है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट मतलब खास, क्रॉप मतलब बच्चों आप बोल सकते हो फसल, राइट मतलब लिखना, नेम मतलब नाम। क्या बोल रहे हैं कि कोकोनट कौन से इलाके में खास फसल है उसका नाम अपनी नोटबुक में लिखो। तो देखो बच्चों आपको पहले देखना कोकोनट जो है उसकी निशानी क्या है। देखो सिंबल क्या है कोकोनट का, ये देखो यहाँ पे ये सिंबल है कोकोनट का। तो ऐसी निशानी जहां पे भी रहे वहां पे कोकोनट उगता है, मतलब वहां पे जो खोपरा है वो उगता है, ठीक है। तो बच्चों देखो नक्शे में आप देखो, देखो कोकोनट बच्चों कहाँ पे उगता है, कोकोनट जो रहता है, जो खोपरा रहता है, कोकोनट ज्यादातर समुद्र के किनारे ही उगता है। तो समुद्र के किनारे वाले इलाके में चलते हैं, ये देखो यहाँ देखो पालघर में है, तो ये देखो पालघर आप अपनी नोटबुक में लिख लो इसका नाम। और उसके बाद देखो रायगढ़ में भी कोकोनट उगता है, देखो ये दो सिंबल आपको दिख रहा है ये, तो ये भी आप नोटबुक में नाम लिख दो। फिर देखो रत्नागिरी में देखो लाइन से कितने सारे कोकोनट के सिंबल है, तो ये रत्नागिरी आप अपनी बुक में नाम लिख दो। फिर देखो सिंधुदुर्ग में भी उगते हैं, देखो इतने सारे, तो आप अपने सिंधुदुर्ग भी अपने बुक में नाम लिख लो, ठीक है। आगे चलो भी आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या है, फिफ्थ में find the district which grow the orange crop, colour them using a different colour. Find मतलब ढूंढना, ग्रो मतलब उगाना, ऑरेंज मतलब बच्चों क्या होता है संतरा, क्रॉप मतलब फसल, कलर मतलब बच्चों रंगना, डिफरेंट मतलब अलग, कलर मतलब रंग। क्या बोले कि आप ऐसे जगह ढूंढो जहां पे ऑरेंज, जहां पे संतरे उगाए जाते हो और उसे अलग कलर इस्तेमाल करते हुए रंगो उसको, ठीक है। तो देखो बच्चों हम नक्शे में देखते हैं कहाँ पे ऑरेंज ज्यादा उगते हैं। पहले देखो ऑरेंज का सिंबल देखो, यहाँ पे देखो ऑरेंज का सिंबल कैसा है बच्चों, ये देखो ऐसा जो ऐसे जो निशानी है वो ऑरेंज की है। तो नक्शे में देखो कहाँ पे है, यहाँ पे देखो यवतमाल में देखो ऑरेंज आपको दिख रहा है, यहाँ पे उगता है। तो इसको आप ऐसे कलर कर दो, ठीक है, कोई भी कलर लेके, येलो, ग्रीन, ऑरेंज, जो आपका फेवरेट रहे वो। और देखो यहाँ पे ऑरेंज मतलब यहाँ पे संतरे उगते हैं नागपुर में, नागपुर के संतरे आपने सुने होंगे बहुत फेमस है, तो यहाँ पे आप कलर कर दो। उसके बाद अमरावती, अमरावती में भी संतरे देखो कितने सारे सिंबल है, यहाँ पे आप कलर कर दो। वर्धा में आप कलर कर दो, अकोला में कलर कर दो, देखो अकोला में भी उगते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अभी आगे देखो आपको क्या लिखा है, यहाँ पे देखो आगे आपको all the crops shown above are based on irrigation. Crop मतलब बच्चों फसल, ऑल मतलब सब, शोन मतलब दिखाना, अबव मतलब ऊपर, बेस्ड मतलब निर्भर, इरिगेशन मतलब बच्चों सिंचाई मतलब जो ट्यूबवेल ये सबसे जो पानी लिया जाता है वो। क्या बोला कि जो भी ऊपर हमें फल दिखाए गए हैं, जो भी ऊपर फसल दिखाई गई है, वो सब इरिगेशन मतलब बच्चों जो सिंचाई का तरीका है, जो पानी देने का तरीका, उस पर निर्भर है। Their distribution is influenced by climate and soil. Distribution मतलब बच्चों बांटना, इन्फ्लुएंस मतलब बच्चों प्रभावित, क्लाइमेट मतलब जो आप बोल सकते हो मौसम, सॉइल मतलब मिट्टी। क्या बोल रहे हैं कि उनका जो बांटा गया है जो मैप में, उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है जो अलग अलग है, वो मौसम और मिट्टी पर निर्भर है, ठीक है, उसकी वजह से वो अलग अलग जगह पे उगाए जाते हैं। They are also known as commercial और कैश क्रॉप्स। ऑल्सो मतलब बच्चों भी, नोन मतलब जानना, कमर्शियल मतलब कमर्शियल और कैश क्रॉप क्या होता है बच्चों, जैसे कॉफी, टी, कॉटन मतलब बच्चों कापूस, ये सबको हम कमर्शियल क्रॉप बोलते हैं, ठीक है, जो डायरेक्ट मार्केट में बेचा जा, जाता है, ओके। तो देखो बच्चों क्या बोले कि इन सबको हम कमर्शियल या तो कैश क्रॉप बोलते हैं। Chemical fertiliser and pesticides are used for these crops. Fertiliser मतलब बच्चों खाद, पेस्टिसाइड मतलब बच्चों जो कीड़े की मारने की जो दवा रहती है, कीटनाशक जिसको बोलते हैं हम, क्रॉप मतलब बच्चों फसल। क्या बोले कि केमिकल फर्टिलाइजर जो खाद है वो और कीटनाशक जो दवा रहती है कीड़े मारने की, वो सब यूज होती है, इस्तेमाल होती है इन सब फसल के लिए, ठीक है। आगे देखो क्या है, ऑलवेज रिमेंबर, ऑलवेज मतलब हमेशा, रिमेंबर मतलब याद रखो। क्या देखते हैं, the use of chemical pesticides and fertiliser to increase the yield of crops has risen. Use मतलब बच्चों इस्तेमाल, पेस्टिसाइड मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कीटनाशक दवा, फर्टिलाइजर मतलब बच्चों खाद, इंक्रीज मतलब बढ़ना, क्रॉप मतलब फसल, राइजन मतलब बच्चों बढ़ना। अब क्या क्या बोला यहाँ पे कि जो कीटनाशक दवा के जो केमिकल दवा है और जो केमिकल जो खाद है वो सब बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल किया जाने लगा है ताकि लोग अपनी फसल जो अनाज है उसको बढ़ाएँ। However this result in greater soil pollution. However मतलब बच्चों कैसे भी, रिजल्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो नतीजा, ग्रेटर मतलब बच्चों मतलब बच्चों बहुत ज्यादा, सॉइल मतलब मिट्टी, पॉल्यूशन मतलब बच्चों प्रदूषण। क्या बोले कि कैसे भी ये जो है इसका नतीजा क्या हो रहा है कि मिट्टी में बहुत ज्यादा प्रदूषण हो रहा है, बहुत खराब होती जा रही है मिट्टी। We should use chemical fertiliser sparingly, मतलब बच्चों हम यूज मतलब इस्तेमाल करना, फर्टिलाइजर मतलब खाद, स्पेरिंगली मतलब बच्चों आप बोल सकते हो कि बहुत कम। यहाँ पे क्या बोला है कि हमें जो केमिकल जो खाद है उसे बहुत कम इस्तेमाल करना चाहिए। Organic fertilisers should be used more. Organic fertiliser मतलब बच्चों जो प्राकृतिक जो नेचुरल खाद रहती है जो हमें प्रकृति से मिलती है वो यूज मतलब इस्तेमाल करना, मोर मतलब ज्यादा है। क्या बोला है कि जो हमें प्रकृति से जो खाद मिलती है उसको हमें ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। In this way we will be able to prevent harm to the environment. In this way मतलब बच्चों इस तरीके से, एबल मतलब बच्चों लायक, प्रिवेंट मतलब बच्चों बचना, हार्म मतलब नुकसान, एनवायरनमेंट मतलब मतलब बच्चों वातावरण। क्या बोला कि इस तरीके से हम वातावरण को नुकसान करने से रोक पाएँगे, ठीक है। आगे देखो, आगे अभी आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अभी आपको क्या है, ट्राई दिस, ये आपको ट्राई करना है। क्या चीज देखते हैं, visit a farm, make a list of the various crops grown there in the different season. Visit मतलब बच्चों यात्रा करना, जाना, फार्म मतलब खेत, मेक मतलब बच्चों बनाना, लिस्ट मतलब सूची, वेरियस मतलब अलग अलग, क्रॉप्स मतलब बच्चों क्या होता है, अनाज या तो फसल, ग्रोन मतलब उगा, उगाना, डिफरेंट मतलब अलग, सीजन मतलब मौसम। क्या बोले कि आप एक खेत में जाओ, एक खेत के प-, पर जाओ और वहां पे जाके आप अलग अलग जो फसल अलग अलग जो मौसम में उगाई जाती है उसकी एक सूची बनाओ। Discuss with farmers the various means of irrigation available on the farm. Discuss मतलब बच्चों चर्चा करना, विथ मतलब साथ, फार्मर मतलब किसान, वेरियस मतलब अलग अलग, मीन्स मतलब साधन, इरिगेशन मतलब बच्चों अब बोल सकते हो पानी देने का तरीका, फार्म मतलब खेत। क्या बोले और, और आप एक किसान जो है उसके साथ चर्चा करो कि अलग अलग जो पानी देने का तरीका है वो जो खेत पर अवेलेबल है, जो वहां पे मिल रहा है वो। आगे क्या है, find out which factors affect farming. Find out मतलब बच्चों पता लगाओ, फार्मिंग मतलब खेती, अफेक्ट मतलब असर करना। क्या बोल रहे हैं कि और आप ये पता लगाओ कौन सा जो, अ, जो तरीका कौन सा है वो जो ज्यादा असरदार है खेती करने में, वो भी आप पता लगाओ। ओके, आगे क्या है, you will realise that several different crops are grown in one field. Realise मतलब बच्चों पता चलना, सेवरल मतलब अलग अलग, डिफरेंट मतलब बच्चों, अ, सेवरल मतलब बच्चों कई, डिफरेंट मतलब अलग अलग, क्रॉप्स मतलब फसल, फील्ड मतलब खेत। यहाँ पे क्या बोला है कि आपको ये पता चलेगा कि एक ही खेत में कई तरीके के अलग अलग, अ, अनाज फसल उगाई जाती है। Availability of water is essential for farming. Availability मतलब बच्चों आप उसको मिल-, मिलना, वाटर मतलब पानी, एसेंशियल मतलब बच्चों जरूरी, फार्मिंग मतलब खेती। क्या बोला है कि पानी का मिलना खेती के लिए बहुत जरूरी है। ओके, आगे देखो गया यहाँ पे, use your brain power. Use मतलब बच्चों इस्तेमाल करना, ब्रेन मतलब दिमाग, पावर मतलब शक्ति, मतलब आप अपने दिमाग की शक्ति का इस्तेमाल करो। क्या है देखो, the administrative divisions of our state are given below. State मतलब राज्य, गिवन मतलब बच्चों देना, नी-, बिलो मतलब नीचे। क्या बोले कि जो हमारे देश के अलग-अलग हिस्से हैं उसका देखो हमें नीचे दिया गया है अलग-अलग हिस्सा। आगे क्या है, observe them and colour these regions in different colours in the map given below. Observe मतलब बच्चों ध्यान से देखना, देम मतलब बच्चों उन्हें, कलर मतलब रंग, रीजन मतलब इलाका, डिफरेंट मतलब अलग, मैप कलर मतलब बच्चों, कलर मतलब बच्चों रंग, मैप मतलब नक्शा, गिवन मतलब देना, बिलो मतलब नीचे। क्या बोले है कि आप इन सबको ध्यान से देखो और ये नक्शे में जो नीचे आपको दिया गया है यहाँ पे उनको पता लगा के कलर करो। ठीक है, तो देखो बच्चों अगर आप देखोगे, ये देखो ये जो हिस्सा है ये कहाँ पर है, ये देखो ये हिस्सा यहाँ पर है हमारे नक्शे में, थाने, पालघर, रायगढ़, ये वाला हिस्सा है, सिंधुदुर्ग। तो यहाँ पे आप कलर कर दो, रंग दो। ये देखो ये हिस्सा कहाँ पर है, ये हिस्सा देखो आखिरी में, यहाँ पे देखो गढ़चिरौली, चंद्रपुर, गोंदिया, ये सब जगह का है, तो यहाँ पे आप कलर कर दो। ठीक है, तो ऐसे ही बच्चों जो अलग-अलग आपको देखो यहाँ पे जो है, जो अलग-अलग देखो यहाँ पे हिस्सा दिया गया है, वैसे आप कलर इसमें कर दो। ओके, और बच्चों देखो, अगर आप, आपको मैं बता दूँ, देखो ये वाला इलाका कहाँ पर है? ये वाला इलाका देखो बच्चों यहाँ पर है। ये देखो आप देख रहे हो मैप में, ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है अहमदनगर, उसके बाद नासिक, धुले, नंददुर्ग, सॉरी नंदुरबार, जलगांव, ये सब जगह ये वाला है, ओके। और इसके बाद देखोगे बच्चों, अगर आप ये वाला, ये जो देखो, ये जो आपको ये हिस्सा दिया है, ये कहाँ पर है? ये वाला हिस्सा बच्चों देखो यहाँ पर है। यहाँ पर आपको दिख रहा है क्या है? देखो यहाँ पे यवतमाल, वाशिम, अकोला, बुल्ढाना, अमरावती, ये सब इलाका है, ठीक है। यहाँ पे आप इसको कलर कर दो। और देखो बच्चों अभी कौन सा बचा है? ये वाला। ये वाला इलाका कहाँ पर है? ये वाला इलाका देखो बच्चों यहाँ पर है, आप देख रहे हो, देखो कौन सा है, नांदेड़ है, उसके बाद देखो ऊपर हिंगोली है, उसमें देखो फिर परभानी है, उसमें जलना है, देखो ये सब इलाका है, ठीक है। यहाँ पे आप कलर कर दो। उसके बाद आखिरी अब कौन सा बचता है बच्चों? ये वाला बचता है, ठीक है। अब ये वाले में देखो, अगर आप देखोगे ये वाला हिस्सा कहाँ पर है? देखो यहाँ पर है। क्या है? देखो कोल्हापुर, देखो ये वाला कोल्हापुर है, इसके बाजू में देखो ये जो है ये है सांगली है, उसके बाद देखो सतारा है, उसके ऊपर पुणे है, देखो ऐसे है, ठीक है। ये आपको करना है, ओके। आगे चलते हैं अभी अगले पेज पे देखो आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या आपको लैंग्वेज एंड डायलेक्ट्स, लैंग्वेज मतलब बच्चों भाषा, डायलेक्ट्स मतलब बच्चों जो अलग-अलग भाषा में भी जो अलग-अलग रहते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है। जो अलग-अलग भाषा बोलने का तरीका रहता है। देखो क्या है, Maharashtra state was formed on first May 1960। State मतलब बच्चों राज्य, फॉर्म मतलब बनना। क्या बोले कि Maharashtra जो राज्य है वो 1 मई 1960 को बना था। State in India have been formed on the basis of language. State मतलब बच्चों राज्य, फॉर्म मतलब बच्चों बनना, लैंग्वेज मतलब भाषा। क्या बोले कि जो आ, इंडिया में जो राज्य है वो भाषा के ऊपर निर्भर होकर बने हैं। Marathi is the state language of Maharashtra. State मतलब बच्चों राज्य, लैंग्वेज मतलब भाषा। क्या बोले कि मराठी Maharashtra की स्टेट लैंग्वेज है, मतलब वहां की भाषा है। In Maharashtra there is similarity as well as diversity in language. Similarity मतलब बच्चों समानता, डाइवर्सिटी मतलब बच्चों आप उसको विभिन्नता मतलब अलग-अलग, लैंग्वेज मतलब भाषा। क्या बोले कि Maharashtra में जो भाषा है उसमें उसमें सिमिलरिटी भी है, मतलब एक जैसी भी है, और डाइवर्सिटी भी है, मतलब वो अलग-अलग भी है। The pronunciation of Marathi varies in different region. Pronunciation मतलब बच्चों बोलने का तरीका कोई भी भाषा का, वेरीज मतलब बच्चों अब बोलते हो अलग होना, डिफरेंट मतलब अलग, रीजन मतलब इलाका। क्या बोले कि मराठी बोलने का तरीका हर रीजन के हिसाब से अलग-अलग है, हर इलाके के हिसाब से अलग-अलग है। We see a variety in the dialect that are spoken. Variety मतलब बच्चों अब उसको विभिन्नता, वी मतलब हम, सी मतलब देखना, स्पोकन मतलब बच्चों बोलना। क्या बोले कि हम जो मराठी बोलने का तरीका है वो हम अलग-अलग देखते हैं।
इलाके के हिसाब से। We should welcome this diversity. मतलब बच्चों हम वेलकम मतलब स्वागत, डाइवर्सिटी मतलब विभिन्नता, मतलब हमें इस विभिन्नता का वेलकम करना चाहिए, हमें स्वागत करना चाहिए। रीजन्स, सम डायलेक्ट्स, रीजन मतलब बच्चों इलाका, और वहाँ पे कौन सी जो मराठी का अलग अलग बोलने का तरीका वो। देखो कोंकण में कौन सी भाषा है, कोंकणी मालवानी है। फिर देखो विदर्भा में कौन सा है, वर वरहदी है, ठीक है। यहाँ पे जो बोल, बोली जाती है मराठी, उसका जो नाम है वो क्या, वरहदी। और देखो क्या, क्या है खानदेश, खानदेश में कौन सा है, देखो जो मराठी बोला जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, अहिरानी, मतलब बच्चों खानदेशी उसको बोलते हैं। ओके, आगे देखो क्या है, Gormati, Kolami, Korku etcetera are the traditional dialects of Adivasi tribes in Maharashtra. Adivasi मतलब जो जो जंग, जो लोग थोड़ा गाँव वाले इलाके में रहते हैं। क्या बोला बच्चों यहाँ पे जो गोरमती है, कोलामी है, कोरकू, ये सब अलग अलग मराठी बोलने का तरीका है जो लोग आदिवासी लोग हैं जो Maharashtra में, जो गाँव साइड रहते हैं, एकदम गाँव साइड, ठीक है। आगे देखो अभी आपको क्या है यहाँ पे देखो, ये हम हमारा आखिरी क्या है, कैन यू टेल मतलब क्या आप बता सकते हो। We find variety in the festivals of our state. Find मतलब बच्चों ढूंढना, वी मतलब हम, वैरायटी मतलब अलग अलग, फेस्टिवल मतलब बच्चों आप बोल सकते हो त्योहार, स्टेट मतलब राज्य। क्या बोले कि हम अपने राज्य में अलग अलग त्योहार देखते हैं according to the different traditions. According मतलब अनुसार, डिफरेंट मतलब अलग, ट्रेडिशन मतलब रिवाज। हम ये जो अलग अलग त्योहार देखते हैं वो कैसे देखते हैं, हम अलग अलग रिवाज के अनुसार वो देखते हैं। Everyone celebrate Diwali, Dussehra, Christmas, Eid etcetera. Everyone मतलब जो हर कोई, आ, देखो क्या बोले कि हर कोई दिवाली, दशहरा, क्रिसमस और ईद सेलिब्रेट करता है। In the Konkan region festival such as Narali Purnima, Holi and the Ganesh festival are mainly celebrated. Festival मतलब बच्चों त्योहार, रीजन मतलब इलाका, मेनली मतलब बच्चों खासकर। क्या बोले यहाँ पे आपको कि जो कोंकण इलाका है वहाँ पे खासकर नारली पूर्णिमा, होली और गणेश जो गणेश चतुर्थी है, ये सब त्योहार मनाया जाता है। देखो बच्चों कोंकण रीजन कौन सा होता है, कोंकण रीजन में जो समुद्र के किनारे जो इलाका रहता है वो, ठीक है। आगे देखो क्या है, in the plateau region people celebrate festival such as Dussehra, Diwali and Bailpola on a big scale. Plateau region मतलब जो जहाँ पे थोड़ा पथरीला इलाका रहता है उसको हम बोलते हैं। पीपल मतलब लोग, फेस्टिवल मतलब त्योहार। क्या बोले कि प्लेट्यू रीजन में जहाँ पे थोड़ा पथरीला इलाका है वहाँ पे लोग आ, कौन सा त्योहार मनाते हैं, दशहरा, दिवाली, बैल बैलपोला, ये सब बहुत ज्यादा मात्रा में मनाते हैं। बिग स्केल मतलब बच्चों बहुत ज्यादा संख्या में। We celebrate our national festival 15 August and 26 January all over the country with great enthusiasm. We मतलब बच्चों हम, और मतलब हमारा, फेस्टिवल मतलब बच्चों त्योहार, कंट्री मतलब देश, विद मतलब साथ, ग्रेट मतलब बहुत ज़्यादा, एंथुसियाज्म मतलब बच्चों क्या होता है? उत्साह। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि हम जो हमारा नेशनल फेस्टिवल है 15 अगस्त 26 जनवरी हम पूरे अपने देश में बहुत ही ज़्यादा उत्साह से मनाते हैं। ठीक है बच्चों? तो देखो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, पूरा हो गया है। ओके, इसका क्वेश्चन आंसर मैंने मैं अगले वीडियो में आपको दे दूँगा। ओके, आप वो भी पढ़ लेना। और अगर आप पार्ट वन नहीं देखो अभी तक तो वो भी देख लो। ओके, अभी हम अगले वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.